तो नमस्कार, मैं मृत्युंजय आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस चैनल SATHIK PARAMARSH में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बनाना कोल्ड स्टोर के बारे में, जो कि अभी एक गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट चल रहा है कोल्ड स्टोरेज के ऊपर। तो गवर्नमेंट चाह रही है कि जितने भी मान लीजिए कस्बा है या शहरी क्षेत्र है जो शहर से ज़्यादा दूर नहीं है, ऐसे क्षेत्रों में अलग-अलग जगहों पे ऐसे जो कोल्ड स्टोरेज है या रिपिंग स्टोरेज भी इसको बोलते हैं, ऐसे जगह खुलें ताकि मान लीजिए जो सामान है उसकी भी सेफ्टी रहे और शहर में या गांव में चीज़ों की अवेलेबिलिटी रहे और चीज़ें ख़राब ना हो। क्योंकि जब स्टॉक रहता है और ख़राब नहीं होता है तो बहुत सारे इशूज़ होते हैं और रख रखाव के होते हैं या मान लीजिए इन्फ्लेशन के होते हैं, ताकि मान लीजिए महंगाई ना बढ़े। इसलिए गवर्नमेंट ऐसे हर एक ज़िले में या हर एक कस्बे में, नगर पंचायत में ऐसा कुछ काम करना चाहती है जिसकी वजह से ये चीज़ें पूरा एक नेटवर्क चेन बन पाए। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के सामने भी कि ये तो मान लीजिए मैंने केले का दिखाया है, आप किसी भी चीज़ का ओपन कर सकते हैं, नींबू का कर सकते हैं, पपीता का कर सकते हैं, अनाज रखने का कोल्ड स्टोरेज कर सकते हैं, चावल रखने का कर सकते हैं, आलू रखने का कर सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि आपके एरिया में कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा चल रहा है, उसके अनुसार आप इसको रख के अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसके लिए देखिए, आइए दिखाते हैं आपको कि जगह क्या चाहिए। जैसे देखिए ये बिल्डिंग हम आपको दिखाते हैं, एक बिल्डिंग देखिए इस तरह का कोल्ड स्टोरेज जो है आपको ओपन करना होता है। अब इसमें जगह जो है वो रोड के किनारे होना चाहिए और आपका जो इलेक्ट्रिक का कनेक्शन होना चाहिए, यानी थ्री फेज़ का जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन लगता है कमर्शियल, उसका सेटअप होना चाहिए। या फिर अगर मान लीजिए आप बायोमास से करना चाहते हैं तो उसका भी गवर्नमेंट जो है वो व्यवस्था करती है। बायोमास का मशीन देखिए इस तरीके से बायोमास का मशीन होता है। अब ये सारी चीज़ें जो हैं स्टेप बाय स्टेप हैं जो काम होता है। पहले बिल्डिंग बनता है, ज़मीन अलॉट होता है, फिर उस पर बिल्डिंग बनता है, फिर इलेक्ट्रिक कनेक्शन होता है और फिर आप जाके अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। मगर इसका एक प्रोसेस होता है। अगर आप गवर्नमेंट के साथ मिल के ये काम करते हैं तो इसमें आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। जैसे गवर्नमेंट क्या करती है, स्टार्टअप इंडिया के अंदर में या स्टार्टअप के तौर पे गवर्नमेंट इसको प्रमोट कर रही है। अब इसमें आप जो भी काम कीजिएगा, सपोज़ कीजिए मान इसको बनाने में अगर आपको 25 से 30 लाख रुपए का खर्चा आता है और एवरेज पकड़िए तो कम से कम महीने में पचास हज़ार से लेके अस्सी हज़ार के बीच में कम से कम इसका इनकम जो है वो होता है। तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट इसमें आपको लोन भी देगी और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बना के भी देगी। यानी आपको सिर्फ अपना जगह देना है, इलेक्ट्रिक का परमिशन लेना है, आपका कंपनी होना चाहिए, चाहे प्रोप्राइटरशिप हो, चाहे प्राइवेट लिमिटेड हो, चाहे पार्टनरशिप हो, जगह आपका क्लियर होना चाहिए, यानी पेपर जो आपके पास है ज़मीन का वो क्लियर होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए, टैक्स वगैरह जो है जमा होना चाहिए। इसमें लोन भी गवर्नमेंट देगी, यानी 25 से 30 लाख तक का लोन देगी। आपको क्या काम करना है, आपको अपना कंपनी के नाम पे करंट अकाउंट, उद्यम या फसाई लाइसेंस ये सब निकलवा के फिर आपको अपना एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना है जो सी ए से अटेस्टेड होगा, और वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट को गवर्नमेंट के पास जमा करना है। गवर्नमेंट आपके नज़दीकी जो ब्रांच है वहाँ से इसका लोन का व्यवस्था करवाएगी। 25 से 30 लाख का लोन होगा। उसके बाद गवर्नमेंट ही पूरा चीज़ इसका सेटअप करके आपको देगी। आपको सिर्फ अपना पेपर देना है और चलाना है, और लोन आपके कंपनी के नाम पे ही होगा, और उसमें भी 25 टू 30 परसेंट जो है वो सब्सिडी रहता है। अगर लेडीज़ लेंगी, लेडीज़ के नाम पे कंपनी होगा तो और भी थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। अगर जेंट्स के नाम पे होगा तो 25 से 30 परसेंट के आसपास जो है लोन वो सब्सिडी होता है। यानी मान लीजिए अगर आपको 25 लाख रुपए आपका आ रहा है लोन का, तो समझिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसमें 22-23 लाख रुपए ही देना है। तो उसमें भी आ, अच्छा खासा बेनिफिट है। थोड़ा मैं कम बताया, और भी ज़्यादा हो सकता है, 20 लाख तक भी हो सकता है जो आपको रिपे करना है। और मंथली छः महीने का जो है गवर्नमेंट इसको पहले आपको रेंट की व्यवस्था करा के देगी या खुद उसका रीपेमेंट जो भी है आपका एडवर्टाइजमेंट करेगी, क्योंकि इस तरीके से गवर्नमेंट ने प्रोजेक्ट बनाया है कि मान लीजिए जब आप चालू करेंगे तो चालू करने के बाद तो थोड़ा टाइम लगता है इन सब चीज़ों को सेटअप करने में, या मान लीजिए आसपास के लोगों को जानने में, ताकि चीज़ें आपके यहाँ पे आके रखें और काम करें। तो इसी वजह से जो है ये पूरा सेटअप जो है गवर्नमेंट चला रही है। आप भी इसके पार्ट बन सकते हैं, इसका काम कर सकते हैं, ले सकते हैं। कंपनी या प्रोप्राइटरशिप हो, पार्टनरशिप हो, प्राइवेट लिमिटेड हो, आपके पास होना चाहिए। रोड से कनेक्टेड जगह होना चाहिए, फर्म आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए, करंट अकाउंट चाहिए, उद्यम चाहिए, फसाई का लाइसेंस ले लीजिए। तो उसके बाद मान लीजिए I S O S O जो हुआ फोर्टीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड, ताकि मान लीजिए ज़्यादा लोगों को आप अट्रैक्ट कर पाएँ, ये सारा कुछ होना चाहिए। फिर गवर्नमेंट ये बिजनेस मॉडल आपके यहाँ पे स्टार्टअप इंडिया के तहत इम्प्लीमेंट करेगी और काम आपसे करवाएगी। अच्छा स्कोप है दोस्तों, ये सारा काम हम लोग करवा सकते हैं आपका पूरे इंडिया में कहीं भी हो, मगर जो जो क्राइटेरिया हम लोगों ने बताया, जगह हम लोगों ने बताया, वो आपके पास होना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आपके पास है तो आप हमारे टीम से जो nine two three zero triple two four nine zero पे नंबर है, व्हाट्सअप कीजिए, कंसल्टेंसी ले लीजिए पेड। ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन का कोई चार्जेस नहीं है, सात सौ पचास पंद्रह सौ यही एवरेज रहता है। पूरा बेसिक चीज़ समझ लीजिए, उसके बाद अपना सेटअप डालिए, क्योंकि गवर्नमेंट इसके पीछे है तो आपको काम करने में ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। ऐसे ही जो बिजनेस है जो गवर्नमेंट दे रही है लोगों को या गवर्नमेंट कराना चाह रही है, ऐसे इन्फॉर्मेशन हम लोग हमेशा लेके आते रहेंगे। प्लस हम लोग ये पूरा लाइसेंस का भी काम करवाते हैं। कोई कंपनी चाहता है कि ये पूरा सेटअप ही आप करवा दीजिए, लोन का सेक्शन भी, सी ए रिपोर्ट भी, कंपनी का डॉक्यूमेंटेशन भी, तो ए टू जेड भी काम हम लोग कराते हैं, उसका भी पैकेज हम लोग आपको दे सकते हैं, ताकि मान लीजिए आपको इन सब कामों के लिए अलग-अलग जगह पे ना जाना पड़े। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।